नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं Indian Airforce में निकली भर्ती के बारे में। तो दोस्तों इस video में हम आपके लिए इस भर्ती से रिगार्डिंग पूरी की पूरी जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों इसमें height, weight, education qualification, selection process और जो भी इस भर्ती से संबंधित जानकारी है हम आपको इस भर्ती में इस video में ए टू जेड डिटेल्स बताने वाले हैं। तो दोस्तों video में last tak जरूर बने रहें और अगर video pasand aye तो video को लाइक कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. आप यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर हम इसको ले लेते हैं। यहाँ से हम ये जो ऊपर आपको लिंक दिख रहा था इसका मैं video ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसके लिए मैंने दोस्तों 25 सितंबर के लिए अपलोड कर दिया था, यानी कि कल। तो यहाँ पर दोस्तों मैं इसके लिए क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ से मैं इसका Official Notification आपके सामने डाउनलोड करके दिखाऊंगा, जिससे दोस्तों कुछ लोग होते हैं ऐसे जिनके लिए हमेशा शक रहता है, बोलते हैं फेक है फेक है। आप देख सकते हैं ये जो Official Notification है वो मैंने आपको Indian Airforce की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड करके लाइव दिखाया है। तो अभी आपको कोई भी ये शक नहीं रहनी चाहिए कि ये फेक video है, ये है वो है दोस्तों, क्योंकि मैं खुद डिफेंस में जॉब करता हूँ और मैं नहीं चाहता कि किसी को भी गलत जानकारी दी जाए। आप मेरे चैनल पर विजिट करिए और अगर आपको एक भी सिंगल video आपको फेक मिल जाए तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं दोस्तों अपने चैनल पर केवल वही वीडियोस डालता हूं जिनका Official Notification उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया जाता है, और यही एक कारण है जिसकी वजह से मेरा जो video है थोड़ा सा लेट हो जाता है। क्योंकि दोस्तों मैं किसी भी न्यूज़ चैनल, किसी भी न्यूज़पेपर या फिर किसी भी गवर्नमेंट जॉब अपडेट जो वेबसाइट्स हैं बहुत सारी, मैं किसी पे भरोसा नहीं करता, मैं केवल ऑफिशियल वेबसाइट पे भरोसा करता हूँ। तो दोस्तों ये है मैंने आपके लिए पूरा नोटिस जो है आपके सामने डाउनलोड करके दिखाया है। यहाँ पर मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ, ठीक है। तो इस भर्ती के दोस्तों जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होंगे, प्री रजिस्ट्रेशन आप देख सकते हैं यहाँ पे 27 सितंबर 2020 से 28 सितंबर 2020, यानी कि केवल दो दिन चलेंगे। सुबह 11 बजे 27 सितंबर को ये ओपन होंगे और शाम को 5 बजे 28 सितंबर को ये क्लोज हो जाएंगे, ठीक है। आपको अप्लाई करने के लिए दोस्तों ये जो वेबसाइट है जिससे मैं आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखाया है, आपको यहीं से इसके लिए अप्लाई करना होगा, ठीक है। इस वेबसाइट का नाम है दोस्तों W W W dot airman selection dot C D A C dot in, ठीक है। तो ये जो भर्ती है दोस्तों यहाँ पर 9 अक्टूबर से 13 अक्टूबर आपका physical test, written test, aptitude test 1 और 2 होंगे, ठीक है। 14 अक्टूबर के लिए आपका रिजर्व डे रहेगा और 15 से 19 अक्टूबर तक आपका सेम टेस्ट और कैंडिडेट्स का होगा। यहाँ पर दोस्तों जो 100 जितने भी मान लीजिए यहाँ पर एयरफोर्स के लिए यहाँ पर जितने भी प्री रजिस्ट्रेशन होंगे तो एयरफोर्स की वेबसाइट पे ये बताया गया है, ये नोटिफिकेशन में भी ये बताया गया है दोस्तों कि पर डे 125 कैंडिडेट्स के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। एज पर रजिस्ट्रेशन जो होंगे तो 125 कैंडिडेट्स पर डे बुलाए जाएंगे। इनमें से दोस्तों कुछ की छटनी भी हो जाएगी, शॉर्ट लिस्टेड हो जाएंगे, क्योंकि आपको पता है कि एयरफोर्स में दोस्तों एडमिट कार्ड आने से पहले ही एक मेरिट बनती है, तो जो कट ऑफ लगाते हैं उस कट ऑफ से ऊपर जिनकी परसेंटेज होती है 12th और 10th में, उन्हीं के लिए ये एडमिट कार्ड भेजते हैं। तो यहाँ पे 125 candidates per day physical test के लिए, रिटन टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको मैं बता चुका हूँ कि दोस्तों यहाँ पे आपकी जो 27 तारीख से 28 तारीख के बीच में आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है। और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ, आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होगी दोस्तों वो आपको टेन प्लस टू यानी कि इंटरमीडिएट पास होना जरूरी है। इंटरमीडिएट में आपके पास में mathematics, physics and English subject होना अनिवार्य है और सभी सब्जेक्ट में आपके 50% से कम मार्क्स नहीं होने चाहिए, वरना आप इस भर्ती में अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद में आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो 17 जनवरी 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में होनी चाहिए। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ 17 जनवरी सन 2000 से 30 दिसंबर 2003 के बीच में है तभी आप इस भर्ती में अपीयर हो पाएंगे, ठीक है। ये भर्ती कहाँ पर होनी है वो मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। ये जो भर्ती है आप देखेंगे इसका जो वेन्यू है दोस्तों ये दिया हुआ है one airman selection centre Ambala cantonment Haryana. ये जो भर्ती है वो हरियाणा के अम्बाला शहर में होगी। यहाँ पर दोस्तों जो वन एयरमैन सिलेक्शन सेंटर है एयरफोर्स का, वहाँ पर आपकी ये जो भर्ती की जाएगी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर रिटन टेस्ट है आपका। रिटन टेस्ट में आपका नेगेटिव मार्किंग भी होगी, यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है। एप्टीबिलिटी टेस्ट, रिटन टेस्ट, आपके मेडिकल, फिजिकल फिटनेस, यहाँ पर सब कुछ दिया गया है। मैं आपके लिए दोस्तों ये ये जो नोटिफिकेशन है इसका लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो दोस्तों 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, जिसको आपको 6 मिनट 30 सेकंड में कंप्लीट करना होगा। अगर आप 6 मिनट 30 सेकंड से पहले इस रनिंग को कंप्लीट कर देते हैं तो आप इस रनिंग में पास हो जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए 10 पुशअप, 10 सिटअप और 20 स्क्वाट्स लगाए लगाने होंगे, ठीक है। 10 पुशअप्स लगाने होंगे आपके लिए फिजिकल में, 10 सिटअप्स और 20 स्क्वाट्स, ठीक है। उसके बाद में आपका रिटन टेस्ट और एप्टीबिलिटी टेस्ट ये पूरा का पूरा दिया गया है। फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा, यहाँ पर पूरी जानकारी इस नोटिस में दी गई है। इस नोटिस को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूंगा, आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके इस वीडियो में जो है इसका ये जो Official Notification है इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसके बारे में, भर्ती के बारे में पूरी डिटेल पढ़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपकी जो हाइट होगी वो मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ से आप देखेंगे दोस्तों इसकी हाइट भी मैं आपके लिए बिल्कुल लाइव बताऊंगा, जिससे किसी के लिए कोई भी डाउट ना रहे। तो यहाँ पर हम एलिजिबिलिटी पे जाएंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर हाइट की कितनी रिक्वायरमेंट है, ठीक है।
यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड पर हमने क्लिक किया तो आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पर जो आपकी हाइट की रिक्वायरमेंट है वो minimum one one fifty two centimetre one fifty two point five centimetre है। और कुछ ये जो नीचे ट्रेड्स दी गई हैं इन ट्रेड में दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं एयरफोर्स पुलिस, ठीक है, ऑटोटेक, ये जो है इनकी हाइट यहाँ पर दी गई है। अगर आप एयरफोर्स पुलिस के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी आपकी height one seventy five centimetre, musician के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपके लिए one sixty two centimetre, G T I and P G I P G I के लिए कर रहे हैं तो one sixty two point five centimetre और ऑटोटेक के लिए one sixty two point five centimetre. ये हिल स्टेट्स के लिए है और ये अदर स्टेट्स के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका वेट होगा दोस्तों वो आपका होगा आपकी हाइट और एज के हिसाब से वेट लिया जाएगा। और उसके बाद में दोस्तों और तो कुछ इस वीडियो में बताने के लिए है नहीं, तो आप अगर इस नोटिस को डाउनलोड करके खुद पढ़ना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। जो ये जो दोस्तों भर्ती है वो 9 अक्टूबर 2020 से 20 अक्टूबर 2020 के बीच में one airman selection centre Ambala Haryana में होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको इस भर्ती से रिगार्डिंग पूरी डिटेल दे चुका हूँ दोस्तों। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके एक बार ज़रूर बता दें। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। लेकिन दोस्तों वीडियो फिनिश करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने का बेनिफिट्स क्या है। सबसे पहले तो दोस्तों हम आपके लिए जो भी ऑफिशियल वेबसाइट पे न्यूज़ पब्लिश होती है, ऑफिशियल नोटिस जिनका निकल जाता है, उनका हम आपके लिए वीडियो बनाते हैं। तो आपके लिए कोई भी ये डरने की ज़रूरत नहीं है कि फेक वीडियो हमारे हमारे चैनल पर आपको जो वीडियोज़ मिलेंगे वो बिल्कुल एकदम सही वीडियो मिलेंगी। उसके बाद में दोस्तों हमारे चैनल पर आपको जीके की वीडियो भी मिलती है, तो आपके लिए दो बेनिफिट हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। आपको एक तो जॉब की नोटिफिकेशन मिलेगी और आपको उस भर्ती की तैयारी भी कराई जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल आइकन के बटन को भी जरूर प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।